नमस्कार दसमाचार भारती में आपका हार्दिक श्वागत है प्रत्य एक बर्स बिहार को बाड का दंस झेलना पड़ता है बिसेस कर उत्तर बिहार हमेशा से बाड की चपेट में रहा है आजादी के 75 बर्स बीट जाने के बाड भी अभी तक बिहार में बाड से बचाव के रिए कोई भी अस्ताई समाधान नहीं ढूने जा सके हैं बाड के कारण उत्तर बिहार के लोगों को प्रत्य एक बर्स करोडों का नुक्सान होता है एबम खरी फसले भी मारे जाते हैं बिहार का सोग कहे जाने वाली कोशी नदी एबम गंगा नदी सहित सभी नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है उन्य सलिला गंगा भी दिरे दिरे रोदर रूप धारन करती जा रही है रवी बार को सिमरिया गंगा घाट में गंगा का जलस्तर सनीवार की अपिक्षा और अधिक बढ़ जाने के कारण सिमरिया गंगा घाट के उत्तरी किनारे बसी दुकाने एबम आवासिये परिसर आज पुर्ण रूप से जलमगन हो गया है जबकि जिला परसासन के द्वारा गोता खोरों की टीमे को घाट किनारे मुस्ताइद किया गया है जो दुकानदारों सहित असनान करने आये स्रद्धालों को गहरे पानी में जाने से रोकने के साथ साथ किसी भी अप्रिय घटना की इस्थिती में तुरंत उपाय करने के लिए गोता खोरों की टीम मुस्ताइद है इसके अलावा बेगुसराय जिले के गंगा के उत्तरी भाग में बसे दियारे तो जलमगन हो ही गये हैं अब पानी धीरे धीरे गाउं की ओर भी बढ़ रहा है जिला परसासन को मुस्तेदी के साथ इस विपरीत परिस्तिती में शहियोग के लिए तत्पर रहना होगा रविबार को सिमरिया घाट पर गोता खोरों के टीमों का नेते तो कर रहे अनिल कुमार ने कहा कि गंगा का जलस्तर लगातार बढ़ ही रहा है इसके अलाबे गंगा से सटे बेगु सराय जिले के विभिन गाओं के दियारे छेतर में पानी अपना प्रभाव जमा चुका है किसान परिशान हैं उन्हें पसू की चिंता सता रही है पसू के चारे की चिंता सता रही है वेसी विप्रीत परिस्तिती में निश्चे ही किसानों के प्रती सरकार को एबं अस्थानिय सासन को सहनभूती पुर्बक विचार करना चाहिए। आईए सुनते हैं अनिल कुमार ने क्या कहा। देख रहे हैं कि लगातार गंगा का जलस्तर बढ़ रहा है और यहां का अस्थानिय डीडी आरेफ गोता खोर के टीम लगातार मोटर बोट से गस्ति कर रहे हैं। कंदार से लेकर के आने वाले सरधालूओं को सुरक्षा है तो बारे घंटा कंटिनेव ड्यूटी परताइनात हैं। मोटर बोट के सारे गस्ति कर रहे हैं और सरधालूओं को अलट कर रहे हैं कि आप लोग एदम गहरे पानी मैसनान नहीं करें। कम से कम पानी में सनान करें साप धानी बरतने की जरुवत है और तमाम गोता खोर ड्यूटी पर तैनात है आप सरधालों की सेवा में जीला प्रसासन के ओर से हम लोग पूरी तरह से इदम अलट है जैसे ही कहीं कुछ आगे का आदेश आता है तो हम लोग जाने के लिए तत पर है तयार है धन्यबाद